नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के किसानों को 29 दिसंबर को मिलेगा सूखा राहत का पैकेज। Jharkhand में सुखाड़ की मार झेल रहे किसानों के लिए एक अच्छी खबर है। राज्य के 226 प्रखंड के किसानों को राज्य सरकार की ओर से राहत का डोज मिलने जा रहा है। हेमंत सोरेन सरकार की तीसरी वर्षगांठ पर 29 दिसंबर को किसानों के खाते में पैसे भेजने की तैयारी है। मौसम की मार झेलने के बाद सुखाड़ का दंश झेल रहे Jharkhand के किसानों के लिए एक राहत भरी खबर है। उनतीस दिसंबर को किसानों के बैंक खाते में तीन हज़ार पाँच सौ रुपये की राशि आने जा रही है। हेमंत सोरेन सरकार की तरफ से ये राहत 226 प्रखंड के किसानों को मिलने जा रहा है। कृषि विभाग के सचिव अबू बकर सिद्दीक के अनुसार अब तक इस राशि को पाने के लिए आठ लाख किसानों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवा लिया है। इस बार राज्य के तीन तरह की खेती करने वाले किसानों को इस सुखाड़ राहत की योजना से जोड़ा गया है। परंपरागत तौर पर खेती करने वाले किसान, खेती करने के बाद फसल का नुकसान उठाने वाले किसान और खेतीहर मजदूर सरकार की सुखाड़ राहत का लाभ ले पाएंगे। हर एक जिले के डीसी से विभाग ने इसको लेकर जिलावार राशि की जरूरत की जानकारी मांगी है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि Jharkhand में सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में मुख्य रूप से आसमान साफ एवं मौसम मुख्यतः साफ रहेगा। मौसम का मिजाज 15 दिसंबर तक ऐसा ही रहने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद की माने तो रात में आकाश में बादल छाए रहने के कारण सुबह में काफ़ी देर तक कोहरा रहने की संभावना है। वहीं दो से तीन दिनों तक आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। ग्यारह दिसंबर को आकाश साफ रहेगा, लेकिन न्यूनतम तापमान में और कमी आ सकती है। बता दें, बंगाल की खाड़ी से उठे चक्रवाती तूफान मैड्यूस और भारत में हो रही बर्फबारी का असर अब Jharkhand पर भी पड़ने लगा है। Ranchi व आसपास के इलाके में गुरुवार की सुबह से ही लोग कनकनी से परेशान रहे हैं। खतियानी जोहार यात्रा पलामू में विपक्ष पर भड़के cm Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand सरकार को अस्थिर करने के लिए केंद्र की भाजपा सरकार शुरू से ही साजिश रच रही है। राज्य सरकार अपना अधिकार केंद्र से मांग किया तो ईडी और सीबीआई जैसे एजेंसी को सरकार और मंत्रियों के खिलाफ लगा दिया गया, लेकिन मैं घबराने वाला नहीं हूँ। Jharkhand राज्य मूलवासी एवं आदिवासियों का है, केंद्र से लड़कर अपना अधिकार लेंगे। जिस तरह अलग राज्य लिया उसी तरह यहाँ के मूलवासी और आदिवासी Jharkhand को संवारेंगे व सजाएंगे। सीएम श्री सोरेन पलामू के शिवाजी मैदान में आयोजित खतियानी जोहार यात्रा सह मिलन समारोह में बतौर मुख्य अतिथि बोल रहे थे। समारोह की अध्यक्षता झामुमो के पलामू जिला अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद सिन्हा उर्फ कुड्डू ने की है। संचालन केंद्रीय समिति सदस्य संजीव तिवारी ने किया। सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि भाजपा ने Jharkhand को 20 वर्षों तक लूटने का काम किया है। राज्य की जनता का शोषण कर उन्हें जख्म दिया है। वर्तमान महागठबंधन की सरकार जख्मों को भरने का काम कर रहा है।
Jharkhand से खत्म होगा पलायन, cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पलामू के शिवाजी मैदान में खतियानी जोहार यात्रा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि Jharkhand से पलायन खत्म हो, इसके लिए राज्य की सरकार ने संकल्प लिया है। cm Hemant सोरेन ने दावा किया है कि अगले पाँच वर्षों में राज्य से पलायन पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और राज्य की एक भी व्यक्ति को मजदूरी के लिए बाहर नहीं जाना होगा। सरकार ने हर खेत तक पानी पहुंचाने का भी संकल्प लिया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने खतियान जोहार यात्रा की शुरुआत गढ़वा से की। इसका दूसरा पड़ाव शुक्रवार को पलामू में था। बता दें, खतियान जोहार यात्रा को सीएम मुख्यमंत्री ने करीब 45 मिनट तक संबोधित किया। इस दौरान cm Hemant सोरेन ने राज्य की हालात, विकास योजनाओं की जानकारी भी दी है। शराब घोटाले पर बाबूलाल के सात वचन। Jharkhand में शराब घोटाला की बात कही जा रही है। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने शराब घोटाला को लेकर cm Hemant सोरेन को चेतावनी देते हुए नसीहत दी है। बाबूलाल ने लगातार सात ट्वीट कर शराब घोटाला से जुड़ी बातें कही है और सीएम से कार्रवाई करने की अपील की है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी खतियानी जोहार यात्रा से थोड़ा समय निकालकर Jharkhand में जरूरी दारू घोटालों से बचने हेतु भी चिंता करिए। देर सवेर इस महापाप का ठीकरा भी आपके सर ही फूटने वाला है। मैंने इस बारे में पहले कई बार आपको सचेत किया था, पर आप तो घोटाले का रिकॉर्ड बनाने में लगे हैं। Ranchi शहरी क्षेत्र से पंचानवे प्रतिशत बिजली बिल की राशि वसूलने का निर्देश। बिजली आपूर्ति व्यवस्था और राजस्व वसूली में बढ़ोतरी को लेकर शुक्रवार को ऑनलाइन बैठक हुई। अध्यक्षता एरिया बोर्ड के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने की। इस दौरान सभी अधिकारियों को छह सूत्री दिशा निर्देश जारी किए गए, जिसमें Ranchi शहरी क्षेत्र में उपभोक्ताओं को पंचानवे फीसदी व ग्रामीण क्षेत्रों में नब्बे फीसदी से ऊपर बिलिंग सुनिश्चित करने व राजस्व वसूली की बात कही गई। बैठक में Ranchi विद्युत एरिया बोर्ड अंतर्गत आने वाले Ranchi विद्युत आपूर्ति अंचल के अलावा सिमडेगा, गुमला, लोहरदगा व खूंटी के अधीक्षण अभियंता व विद्युत कार्यपालक अभियंता शामिल हुए। कुर्मी समाज का 12 दिसंबर को दिल्ली में महाधरना। कुर्मी जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग को लेकर 12 दिसंबर को दिल्ली में महाधरना दिया जाएगा। आयोजन टोटेमिक कुर्मी कुर्मी महतो समाज द्वारा जंतर मंतर के समीप किया जाएगा। इसमें कुर्मी समाज के राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। इसकी जानकारी समाज के मुख्य संयोजक शीतल ओहदार ने दी है। बताया है कि इसके लिए शनिवार शाम साढ़े चार बजे Ranchi रेलवे स्टेशन से जम्मू तवी से कई लोग रवाना होंगे। वहीं तमाड़, सोनाहातू, सिल्ली, अनगड़ा, ओरमांझी, कांके, Ranchi व नगड़ी क्षेत्र से सैकड़ों की संख्या में लोग दस बसों से और पूरे Jharkhand से पैंतीस बसों से दिल्ली के लिए रवाना होंगे।
बजरंग दल से निपटने का cm Hemant का फरमान, कहा पशु तस्करी के नाम पर करते हैं परेशान। कथित रूप से पशु तस्करी के नाम पर पशु व्यापारियों को परेशान करने वाले बजरंग दल जैसे हिंदूवादी संगठन के नेताओं कार्यकर्ताओं से सख्ती से निपटने का मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने पुलिस को निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि राज्य में पशुधन ग्रामीण रोजगार का साधन है, पशु व्यापारियों को परेशान करने वालों पर कार्रवाई होगी। साथ ही पशु तस्करी के मामले में पुलिस के भी हाथ बांध दिए हैं। कहा है कि अब पुलिस पशु तस्करी के मामले में सीधी कार्रवाई नहीं करेगी, पशुपालन पदाधिकारी की उपस्थिति में ही कार्रवाई होगी। इस बाबत जल्द ही राज्य के डीजीपी सभी थानों को दिशा निर्देश जारी करेंगे। मिड डे मील घोटाले में एक अरब का बंटवारा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की हटिया शाखा स्थित Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण के खाते से एक अरब एक लाख इकतालीस हजार सोलह रुपये के फर्जी हस्तांतरण मामले में 30 नवंबर को पटना से गिरफ्तार मेसर्स भानु कंस्ट्रक्शन का कर्मी राजू कुमार वर्मा अब भी ईडी की रिमांड पर है। उसे ईडी ने 2 दिसंबर से 5 दिनों की रिमांड पर लिया था। पूछताछ पूरी नहीं होने पर ईडी ने कोर्ट से 3 दिन और रिमांड बढ़ाया है, यानी कुल 8 दिनों की रिमांड अवधि शुक्रवार को समाप्त होगी। इसके बाद उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया जाएगा। जमशेदपुर में टीचर ने छात्रों को डंडे से पीटा, जांच शुरू। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत पोटका 2 स्थित प्राथमिक विद्यालय बड़ा बाघलता की एक शिक्षिका पर स्कूल के छात्रों को पीटने का मामला सामने आया है। मामला तूल पकड़ते ही प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी विनय कुमार दुबे द्वारा जांच शुरू कर दिया गया है। हालांकि छात्र छात्राओं के पासबुक से संबंधित कार्य में व्यस्त रहने के कारण श्री दुबे स्कूल नहीं पहुंचे, लेकिन दूरभाष से मामले के संबंध में विद्यालय की शिक्षिका जूली बारला से जानकारी लिया गया। भूख से नहीं हो किसी की मौत, रविंद्रनाथ महतो। Jharkhand राज्य खाद्य आयोग के स्थापना दिवस पर स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्था में कहा है कि अगर भूख से किसी की मौत हो जाए तो इससे बड़ा कोई दुख नहीं हो सकता, इसलिए समाज और सरकार को ज़्यादा जिम्मेदार होने की ज़रूरत है। आज़ादी के इतने बड़े कालखंड के बाद भी अनाज उत्पन्न में हम आत्मनिर्भर नहीं बन पाए हैं, लेकिन प्रयास जारी है। आत्मनिर्भर नहीं बनने की वजह से ही हमें खाद्य सुरक्षा जैसे कानून की ज़रूरत हुई है और अगर कानून बनाने के बाद भी भूख से मौत हो तो हमें और ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। गुजरात के पर्यवेक्षक बनाए गए मंत्री अर्जुन मुंडा। केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा और बीएस येदियुरप्पा के साथ गुजरात का पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया है। भारतीय जनता पार्टी के संसदीय बोर्ड ने गुजरात में भाजपा विधायक दल के नेता के चयन के लिए केंद्रीय पर्यवेक्षक के रूप में इनकी नियुक्ति की है।
आज 10 दिसंबर को विशेष विमान से राजनाथ सिंह के साथ अर्जुन मुंडा अहमदाबाद जाएंगे। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव और मुख्यालय प्रभारी अरुण सिंह ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। बता दें कि गुजरात में भारतीय जनता पार्टी को प्रचंड बहुमत मिला है। प्रदेश की एक सौ बयासी विधानसभा सीटों में से एक सौ छप्पन पर उनके उम्मीदवार जीते हैं। Hockey world cup trophy Ranchi में 11 को खेल प्रेमी कर सकेंगे दीदार। हॉकी वर्ल्ड कप 2023 की ट्रॉफी Jharkhand की राजधानी Ranchi पहुंच गई है। शुक्रवार शाम साढ़े छः बजे हॉकी Jharkhand के पदाधिकारी असम से Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पहुंचे। ट्रॉफी रात Ranchi में ही रही। दो दिन तक Jharkhand के लोग इस चमचमाती ट्रॉफी का दीदार कर सकेंगे। हॉकी Jharkhand के महासचिव विजय शंकर सिंह ने यह जानकारी दी है। श्री सिंह ने बताया है कि शनिवार 10 दिसंबर को इस ट्रॉफी को लौह नगरी जमशेदपुर से लाया जाएगा। वहां जेआरडीए स्टेडियम में खेल प्रेमियों और खिलाड़ियों के बीच इस ट्रॉफी का प्रदर्शन किया जाएगा। यहां खिलाड़ी से लेकर खेल प्रेमी और शहर के लोग तक चमचमाती ट्रॉफी को देख सकेंगे। Jharkhand को नई ट्रेन की सौगात। Jharkhand से बिहार जाने वाले रेल यात्रियों के लिए भारतीय रेलवे ने एक नई ट्रेन की शुरुआत कर दी है। शनिवार को इस ट्रेन को गोड्डा से बिहार के राजेंद्र नगर के लिए रवाना किया जाएगा। इस स्पेशल ट्रेन का नाम गोड्डा राजेंद्र नगर स्पेशल ट्रेन रखा गया है। ट्रेन को गोड्डा स्टेशन पर हरी झंडी दिखाकर रवाना किया जाएगा। इस ट्रेन की शुरुआत होने से बिहार से Jharkhand आने वालों और Jharkhand से बिहार जाने वाले लोगों को सहूलियत होगी। खासकर गोड्डा से पटना और पटना से गोड्डा आने जाने वाले लोगों को भारतीय रेलवे ने इस ट्रेन के लिए टिकट की बुकिंग चार दिसंबर को ही शुरू कर दी थी। Jharkhand बीज घोटाला मामला में मंत्री सत्यानंद एसीबी कोर्ट में पेश। Jharkhand कृषि बीज घोटाला मामले में शुक्रवार को पूर्व कृषि मंत्री सत्यानंद भोक्ता Ranchi स्थित एसीबी कोर्ट में हाजिर हुए। कोर्ट ने पूर्व कृषि पदाधिकारी निस्तार मिंज पर आरोप का गठन कर दिया। उसके साथ ही एसीबी के विशेष न्यायाधीश प्रकाश झा ने केस की अगली तारीख 22 दिसंबर मुकर्रर कर दी है। मामला वर्ष 2014 में हुए बीज घोटाला से जुड़ा है। पूर्व कृषि मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कृषि बीज घोटाला मामले में डिस्चार्ज पिटीशन फाइल की थी। इस पर कोर्ट ने उन्हें अदालत में उपस्थित होकर अपना पक्ष रखने के लिए कहा है। देवघर एयरपोर्ट में तैयार होगी मिनी एयरो सिटी। दिल्ली की तर्ज पर देवघर में भी एयरो सिटी का निर्माण कराया जाएगा। देवघर एयरपोर्ट कैंपस में शेष बची जमीन पर मिनी एयरो सिटी डेवलप करने की योजना बनी है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने देवघर एयरपोर्ट कैंपस में मिनी एयरो सिटी विकसित करने के लिए नागरिक उड़ान मंत्रालय को प्रस्ताव भेजा है। इस प्रस्ताव के तहत मिनी एयरो सिटी में होटल, मॉल, कैफे और रेस्टोरेंट से लेकर सभी अत्याधुनिक सुविधाएं मुहैया कराई जाएगी। इसमें देवघर एयरपोर्ट में काम करने वाले अधिकारी और कर्मियों के लिए क्वार्टर भी बनेगा।
साइबर क्रिमिनल्स ने साहेबगंज डीसी के नाम पर मांगे पैसे। साइबर क्रिमिनल्स ने साहेबगंज डीसी राम निवास यादव के नाम पर लोगों से पैसे मांग रहे हैं। इसकी जानकारी मिलते ही डीसी ने जिले वासियों से अपील किया है कि सोशल मीडिया के जरिए उनके नाम से कोई भी फोन या सोशल मीडिया आईडी से पैसे मांग करे तो पैसे न दे और तत्काल अपने नज़दीकी थाना में इसकी सूचना दे। बताया गया है कि मोबाइल नंबर नौ एक तीन चार सात आठ दो एक सात तीन नंबर से डीसी के नाम से साइबर क्रिमिनल्स पैसे की मांग कर रहे हैं। सूचना मिलने पर डीसी राम निवास यादव ने जिलेवासियों को आगाह किया है। जनता की उम्मीदों को पूरा कर रही है राज्य सरकार, cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि जुमलेबाज और घोटालेबाज भाजपा से सावधान रहने की जरूरत है। जाति, धर्म और भगवान के नाम पर भाजपा के लोग गुमराह कर सिर्फ सत्ता हासिल करना चाहते हैं। जनता के विकास से उन्हें कोई मतलब नहीं है। उन्होंने कहा है कि राज्य की जनता ने वर्ष 2019 के चुनाव में महागठबंधन के प्रति विश्वास जताया और राज्य में सरकार बनी है। सरकार जनता की उम्मीदों पर खरा उतर रही है। गांवों के विकास एवं आमजनों के हितों की रक्षा को ध्यान में रखकर सरकार काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि सरकार के सामने कई चुनौतियां आई, लेकिन उसका डटकर मुकाबला किया। सरकार गठन के बाद दो वर्ष तक कोरोना महामारी का दौर चला। सरकार ने इसे चुनौती के रूप में काम किया है। देवघर में बिच्छू बम को देखने लोगों की भीड़, एक सौ उन्नीस दिनों में पहुंचे बाबा धाम। बाबा बैद्यनाथ के प्रति भक्तों की आस्था नित्य नए नए रूप में देखने को मिलती है। ऐसा ही एक नज़ारा बिच्छू बम को देखने लोगों की भीड़ उमड़ी। बता दें, उत्तर प्रदेश के बलिया जिला अंतर्गत नाथनगर रसढा निवासी अशोक गिरी उर्फ मन्नू सोनी बिच्छू बम के तौर पर बाबा धाम पहुंचे हैं। छियालीस वर्षीय अशोक ने अपने जीवन के इकतीस साल बाबा भोलेनाथ की भक्ति में लगा दिए। अशोक 11 जुलाई को रक्षाबंधन के दिन सुल्तानगंज में जल भरकर हाथ के बल चलकर बाबा धाम की यात्रा पर निकले और एक सौ उन्नीस दिनों में वह खिजुरिया पहुंचे हुए हैं। जनहित की योजनाओं को लोगों तक पहुंचाने में पदाधिकारी बने जिम्मेवार। मुख्यमंत्री मेदिनीनगर स्थित पुलिस स्टेडियम परिसर में राज्य के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में जिला स्तरीय समीक्षा बैठक हुई। इस बैठक में मुख्य सचिव सहित कई पदाधिकारी शामिल हुए। इस दौरान पलामू और गढ़वा जिले में संचालित विकास कार्यों की प्रगति की समीक्षा की गई। मौके पर cm Hemant सोरेन ने कहा है कि ग्रामीणों के हित की योजनाओं को धरातल पर उतारने के लिए राज्य सरकार पूरी संवेदनशील के साथ काम कर रही है। जनहित की योजना लोगों तक पहुंचे, इसके लिए पदाधिकारी जिम्मेदारी से काम करें, साथ ही गांवों को समृद्ध बनाए ताकि ग्रामीण व्यवस्था मजबूत हो। हजारीबाग के बड़का गांव में हाईवा और बाइक की टक्कर में जिंदा जला युवक। हजारीबाग बड़का गांव रोड स्थित इकोनॉमिक्स पॉइंट मैदान के पास हाईवा और बाइक के बीच टक्कर हुई। इस टक्कर में बाइक में आग लग गई, जिससे बाइक सवार जिंदा जल गया। वहीं कुछ देर में दोनों वाहन धो धो कर जलकर राख हो गए। बाइक सवार मृतक का शव इतना जल गया था कि लोग पहचान तक नहीं पा रहे थे। काफ़ी देर बाद स्थानीय लोगों ने बरवाडीह निवासी बुधन साव के बत्तीस वर्षीय पुत्र निर्मल साव के रूप में पहचान की है।
जामताड़ा में 30 से 35 हाथियों का झुंड कैंप कर रहे रेंजर। Jharkhand के जामताड़ा जिला के मिहिजाम थाना क्षेत्र के गुआ कोला के जंगलों में हाथियों का झुंड विचरण कर रहा है। इनकी संख्या करीब 30 से 35 है। झुंड में बच्चे तथा गर्भवती हाथिनी भी हैं। हाथियों के झुंड को देखते हुए जामताड़ा वन विभाग ने ग्रामीणों को सतर्क रहने के लिए कहा है। जामताड़ा वन विभाग के रेंजर रामचंद्र पासवान अपनी टीम के साथ गुआ कोला में कैंप कर रहे हैं। बता दें, dumka वन विभाग के विशेष प्रशिक्षित कर्मियों की टीम की सहायता भी ली जा रही है। dumka वन विभाग की चौदह सदस्यीय टीम जामताड़ा वन विभाग के साथ इलाके में कैंप कर रही है। हाई कोर्ट ने कहा, विवाहित महिला का सहमति से किसी अन्य पुरुष के साथ संबंध बनाना यौन शोषण नहीं। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने एक महत्वपूर्ण फैसला में कहा है कि कोई विवाहित महिला अपने पति के अलावा किसी अन्य पुरुष के साथ सहमति से यौन संबंध बनाती है तो संबंध बनाने वाले पर वह दुष्कर्म का मुकदमा नहीं चला सकती। कोर्ट ने कहा है कि विवाहित महिला के साथ शादी का झूठा वादा देकर यौन संबंधों के लिए सहमति देने के लिए बहलाया नहीं जा सकता। ऐसा किया गया वादा ही अवैध है। अदालत ने मनीष कुमार की याचिका पर सुनवाई करते हुए उक्त आदेश पारित किया है। Jharkhand सरकार पर बरसे आप विधायक। आम आदमी पार्टी के विधायक संजीव झा Jharkhand दौरे पर हैं। इस दौरान उन्होंने राज्य सरकार पर हमला बोला है। दिल्ली के बुराड़ी से विधायक और पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संजीव झा अपने एक दिवस के दौरे पर पार्टी संगठन के कार्यों को लेकर बोकारो पहुंचे थे, जहां उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि आज पूरे देश में केजरीवाल के दिल्ली मॉडल की चर्चा हो रही है। आम आदमी पार्टी के विधायक संजीव झा ने कहा है कि दिल्ली के सरकारी स्कूलों में बेहतर शिक्षा, स्वास्थ्य और कम कीमत पर बिजली उपलब्ध कराने का काम किया जा रहा है, लेकिन Jharkhand में शिक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति बद से बदतर है। यहाँ मूलवासी और आदिवासी परेशान हैं। यहाँ की सरकार लोगों के काम करने के बजाय अपनी सरकार को बचाने की जद्दोजहद में लगी हुई है। रिम्स फोन कांड में डीएसपी ने कबूला अपना आरोप, मांगी माफी। Jharkhand में एक हजार करोड़ के अवैध खनन के जरिए कमाई गई अवैध कमाई के जरिए की गई मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में पंकज मिश्रा और साहेबगंज एसपी की मुसीबत बढ़ सकती है। मुख्यमंत्री के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की गिरफ्तारी के बाद न्यायिक हिरासत में रहने के दौरान साहेबगंज के डीएसपी राजेंद्र दुबे लगातार उससे संपर्क में थे। ईडी के समक्ष राजेंद्र दुबे ने कबूला है कि वह रिम्स के पेइंग वार्ड में जाकर गैरकानूनी तरीके से पंकज मिश्रा से मिले थे। वहीं लगातार उनसे फोन पर बात की थी। राजेंद्र दुबे ने बताया है कि पंकज मिश्रा और अपने वरीय अधिकारियों के निर्देश पर ही ईडी के गवाहों को प्रभावित करने की कोशिश की थी। शुक्रवार को ईडी ने राजेंद्र दुबे से आठ घंटे तक पूछताछ की है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.